Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd third semester according to Kanpur University. Paper one हमारा चल रहा था जिसमें यूनिट फोर आपकी चल रही है। आज यूनिट फोर का ये पार्ट लास्ट रहेगा और धीरे-धीरे हमने पूरा पेपर वन खत्म कर लिया। ठीक है, आज की इस क्लास के बाद आपका पेपर वन पूरा कंप्लीट हो जाएगा, जिसमें मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा है। जितना भी जो कुछ आपके सिलेबस में जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं या जो भी कुछ आपके एग्जाम में आने वाला है वो सारा हमने इसमें डिस्कस कर लिया है। तो अगर आपने शुरुआत से क्लासेज आप देख रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, धीरे-धीरे आपने पूरा कोर्स भी कंप्लीट कर लिया और पता भी नहीं चला। तो अभी आप दोबारा से देख सकते हैं क्लासेस, एक एक करके रिवीजन कर सकते हैं। ठीक है, और इसके बाद हम पेपर सेकंड के शायद लास्ट यूनिट रह गई है उसको डिस्कस करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, अगर आपने आपकी क्लासेस मिस हो गई हैं, आपने उनको नहीं अटेंड कर पाए हैं आप, तो प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है, शुरुआत से देख लीजिए। और जो लोग देख चुके हैं वो दोबारा से देखना शुरू कर दें, पूरा एकदम कहते हैं हंड्रेड टेन परसेंट आपको कुछ भी बाहर से पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, सब कुछ हमारे चैनल पर अवेलेबल हो गया है, यानी कि पूरा सिलेबस हमने कंप्लीट करा दिया है। तो कल हम लोग पढ़ रहे थे प्रधानाचार्य के, अ, कर्तव्य, महत्व, उनकी क्या भूमिका होती है, चिकित्सीय परीक्षण वगैरह, ये सब हमने पढ़ लिया था। आज हम बात करेंगे टीकाकरण क्या होता है, प्रधानाध्यापक के कर्तव्य भी पढ़े थे। ठीक है, आज हम बात करेंगे टीकाकरण क्या होता है और टीकाकरण के बाद फिर टीकाकरण का क्या महत्व है, यहां से एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा आपको। ठीक है, टीकाकरण से मिलने वाली जो सुविधाएं होती है उनकी बात करेंगे, टीकाकरण के दौरान कौन-कौन सी सावधानियां अपनानी चाहिए, फिर बात करेंगे आसन की, पोस्चर क्या होता है, ठीक है, बैठने का उचित आसन, और उसके बाद फिर बात करेंगे हम शारीरिक व्यायाम की क्या आवश्यकता है, क्यों शारीरिक व्यायाम किया जाता है, व्यायाम के नियम क्या होते हैं, व्यायाम की आवश्यकता और लाभ पर बात करेंगे। ठीक है, संतुलित आहार पर बात करेंगे और उसकी विशेषताएं, फिर मध्याह्न भोजन योजना जो एमडी, अ, जो ये, अ, मिड डे मील स्कीम है इस पर बात करेंगे। ठीक है, और कोशिश करेंगे पूरी यूनिट आज ये खत्म कर दें, क्योंकि इसके बाद आपका पेपर वन खत्म हो जाएगा। ये हमारा जो नंबर है, यहाँ आप मैसेज करके Paid Notes ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिएगा, कहना चाहेंगे आप दोबारा से क्लासेस देखना शुरू कर देना ताकि आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाए। देखिए, जो लोग शुरुआत से देख रहे हैं, कुछ लोग जिनका कंटिन्यू कमेंट आता है तो वो तो देख ही रहे हैं शुरुआत से, उनकी अच्छी बात है कि उन्होंने पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लिया। देखिएगा, टीकाकरण क्या होता है, इम्यूनाइजेशन, क्या कहेंगे, इम्यूनाइजेशन, टीकाकरण, जस्ट मोमेंट प्लीज, टीकाकरण, सॉरी, ठीक है, टीकाकरण विभिन्न तकनीकों के माध्यम से किया जाता है। जो टीकाकरण है उस वो विभिन्न तकनीकों के माध्यम से किया जाता है। रोग पैदा करने वाले सूक्ष्म जीवों के खिलाफ टीके शरीर के प्रतिरक्षा प्रणाली को प्रभावित कर सकते हैं। इस प्रकार संक्रमण को दूर करने में मदद करते हैं। कहने का मतलब है जो टीकाकरण होता है, जैसे ही कोई वायरस फैलता है, जैसे कि आपका बहुत फेमस हम सबने देखा जिसको कोरोना है ना, और उसके बाद वो तभी गया जब जो है वैक्सीनेशन हुआ, जब टीकाकरण चला, जब वैक्सीनेशन हुआ तो तभी जो है वो उससे हम लड़ पाए। तो ये क्या था, ये हमारे शरीर को, इस प्रतिरक्षा तंत्र को इतना मजबूत कर देता है टीकाकरण, जिससे बाहर से आने वाला संक्रमण हमारी बॉडी में प्रवेश नहीं कर पाता है, वायरस प्रवेश नहीं कर पाता है, हमारा शरीर उनसे लड़ने के लिए तैयार हो जाता है। ये वयस्कों और बच्चों दोनों के लिए महत्वपूर्ण है। बच्चों में भी टीकाकरण होता है, वयस्कों में भी होता है, क्योंकि वे हमें कई बीमारियों से बचा सकते हैं। कौन? टीकाकरण जो होता है वो हमें कई बीमारियों से बचाता है। टीकाकरण बच्चों को घातक बीमारियों से बचाता है, बल्कि बच्चों की प्रतिरक्षा प्रणाली को विकसित करने में भी मदद करता है। बच्चे का जो इम्यूनिटी सिस्टम होता है उसको भी मजबूत करता है, प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत करता है, उसको डेवलप करने में काम करता है। बच्चों की घातक बीमारियों से भी वो बचाता है। टीकाकरण के उपयोग के माध्यम से दुनिया भर में कुछ संक्रमणों और बीमारियों को लगभग पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया है, जैसे कि कोरोना वायरस को पूरी तरह के पूरी तरह से क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया, निपटा दिया गया, है ना। किसके माध्यम से? वैक्सीनेशन के माध्यम से। वैक्सीन नहीं आती तो शायद जो है इतनी जल्दी जाने वाला नहीं था। टीकाकरण के कुछ प्रकार, एक तो होता है सक्रिय टीकाकरण, क्या? एक्टिव इम्यूनाइजेशन, है ना, इम्यूनाइजेशन। सक्रिय टीकाकरण क्या होता है? सक्रिय टीकाकरण के अंतर्गत प्रदान किए जाने वाले पदार्थ को टीके के रूप में जाना जाता है। जो टीका नहीं इंजेक्शन लगता है वो होता है, ठीक है। सक्रिय टीकाकरण के अंतर्गत जो प्रदान किया जाने वाला जो भी पदार्थ है उसको टीके के रूप में जाना जाता है। इस पदार्थ का प्रयोग शरीर में, कहाँ? शरीर में किसी विशेष रोग के खिलाफ शरीर की प्रतिरक्षा को जागृत करके एंटीबॉडी को विकसित करने के लिए किया जाता है। किसी रोग के खिलाफ उसको लगाया जाता है, किसी पर्टिकुलर रोग अगर कोई है तो उसको रोकने के लिए टीके का यूज किया जाता है। जैसे उदाहरण के माध्यम से अगर समझना चाहें, इस टीकाकरण में खसरा यानी कि मीजल्स, कंठमाला, मम्प्स, रूबेला, पीला बुखार, वैरिसेला, रोटा वायरस, इन्फ्लुएंजा, आदि, इनके लिए क्या होता है, टीका लगाया जाता है इनसे लड़ने के लिए। निष्क्रिय टीकाकरण क्या होता है? निष्क्रिय टीकाकरण का तात्पर्य है कि व्यक्ति को बाहर से तैयार एंटीबॉडी दिया जाता है, बाहर से तैयार एंटीबॉडी दिया जाता है। जब ये एंटीबॉडी व्यक्ति को दिया जाता है तब यह एंटीबॉडी संक्रामक रोग से लड़ाई या रोकथाम में मदद करता है। क्या करता है? लड़ने में मदद करता है। नेक्स्ट वन is टीकाकरण का महत्व क्या है, इंपॉर्टेंस को समझते हैं। टीकाकरण, जैसे कि आप समझ चुके हैं कि टीकाकरण जो है वो किसी भी बीमार बच्चे या व्यक्ति को दवा के माध्यम से ठीक करने से अलग प्रक्रिया होती है। जैसे मान लीजिए बच्चे को पहले दवा दी जाती है तो दवा के साथ साथ टीका भी लगाया जाता है, इंजेक्शन भी लगाया जाता है बच्चे को, है ना। तो दवा के माध्यम से ठीक करने से एक अलग प्रोसेस होता है। टीकाकरण के फायदे जो है ना वो सीधे तौर पर दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन टीकाकरण द्वारा आप अपने बच्चों को अनेक खतरनाक बीमारियों से सुरक्षित रख सकते हैं, जैसे कि आपका खसरा हो गया, दिमागी बुखार हो गया, ये सब चीजें, ठीक है। तो ऐसे ध्यान रखा करो इन सब चीजों को। किसी भी रोग से बचाव के लिए टीकाकरण, सॉरी, किसी भी रोग से बचाव के लिए टीकाकरण करवाना उसके इलाज करवाने के मुकाबले काफी कम खर्चीला होता है। टीका, एक टीका लगवा लो, है ना, आसानी से काम चल जाता है, और वहीं पर अगर दवाई चलेगी तो वो शायद ज्यादा महंगी पड़ती है। टीकाकरण न सिर्फ आपको बल्कि आपके आसपास के लोगों को भी सुरक्षित रखने का काम करता है। सिर्फ आपको नहीं, आपके आसपास के लोगों को भी सुरक्षित रखने का काम करता है। अगर आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता टीकाकरण के कारण जागृत है तो आपको अनेक प्रकार की बीमारियों से कोई खतरा नहीं है। कहने का मतलब है अगर आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है टीकाकरण के माध्यम से एक्टिव है तो फिर बीमारियां आपको जो है हरा नहीं सकती। साथ ही आपको संक्रमण भी थोड़े समय के लिए होगा या तो फिर बिल्कुल नहीं होगा, लेकिन पूरी तरीके <coughs> से घातक नहीं होगा। ऐसे ही जब अन्य लोगों को टीका लगाया जाता है तो आपको भी उनसे संक्रमित होने की संभावना कम हो जाती है, है ना। जैसे भारत में चला कि भाई हर आदमी को टीका लगवाना है, वैक्सीन लगवानी है, ताकि दूसरे भी लगवाएं, उससे हमें भी फायदा होता है कि हमारा भी बचाव होता है। इस तरह से टीकाकरण आपको तो स्वस्थ रखता ही है, साथ ही साथ आपके आसपास के लोगों को भी स्वस्थ रखने का काम करता है। इसी वजह से टीकाकरण सभी के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक माना जाता है। आगे बात करेंगे टीकाकरण से मिलने वाली सुरक्षा जो होती है ना, उसकी बात करते हैं। प्रोटेक्शन फ्रॉम वैक्सीनेशन। देखिए कई घातक और खतरनाक बीमारियों से बचाव के लिए टीकाकरण किया जाता है। टीकाकरण की मदद से बीमारी के कई मामलों को कम करते हुए करोड़ों लोगों की जान बचाई गई है। नवजात शिशु, बच्चे, किशोर और वयस्क आदि को उनकी आयु और क्या कहें कि उनकी जीवन शैली है, जगह है, यात्रा और स्वास्थ्य स्थितियों के आधार पर अलग-अलग टीकाकरण की आवश्यकता होती है, है ना। तो टीकाकरण के द्वारा जिन बीमारियों को रोका जा सकता है उनका विवरण इस प्रकार है। किन किन बीमारियों को रोका जा सकता है, देखिए छोटी माता जिसको चिकन पॉक्स कहते हैं, गाल घोटू जिसको डिप्थीरिया कहते हैं, इन्फ्लुएंजा है, हेपेटाइटिस ए है, हेपेटाइटिस बी है, और ये एचपीवी है, और खसरा है, गलसुआ है, पोलियो है, रोटा वायरस है, और, और भी हैं, हाँ इतनी है। तो इन बीमारियों को टीकाकरण के माध्यम से रोका जा सकता है। और भी हैं जैसे रूबेला, टिटेनस, काली खांसी वगैरह, है ना। कुछ ऐसे भी रोग हैं जिनके लिए नियमित रूप से टीकाकरण की आवश्यकता नहीं होती है। अब समझते हैं टीकाकरण के दौरान सावधानियां, प्रिकॉशंस ड्यूरिंग वैक्सीनेशन, हमें कौन-कौन सी सावधानियां अपनानी चाहिए। एक तो यह है कि अपने बच्चों को नियमित रूप से टीकाकरण करवाया जाए, और जो छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए डेट फिक्स होती है कि पहला टीका कब लगेगा, दूसरा कितने महीने में लगेगा, तीसरा किस डेट को लगना है, चौथा किस डेट को लगना है। तो उनकी पूरी एक डेट निश्चित होती है और उस डेट पे लगते भी हैं। तो इस चीज़ को ध्यान रखा जाए, नियमित रूप से टीका लगवाया जाए। नियमित समय पर लगने वाले किसी टीके को भूल गए हैं तो ऐसी स्थिति में उसको बाद में लगवाने के लिए डॉक्टर से सलाह ली जाए कि क्या हम इसको डेट इसकी निकल गई है, अब लगवा सकते हैं कि नहीं लगवा सकते हैं। अगर टीकाकरण प्रक्रिया से पहले बच्चे को बुखार आ जाए तो तुरंत डॉक्टर की सलाह ली जाए, या और भी कोई प्रॉब्लम है तो बच्चे से, तो डॉक्टर से सलाह ली जाए। कुछ विशेष टीकाकरण के बाद बच्चों को बुखार आना स्वाभाविक होता है। जो छोटे बच्चे होते हैं उनको जब टीका लग जाता है तो फीवर आ जाता है, डेफिनेटली आता है। तो ऐसा होने पर बुखार एक दो दिन में खत्म हो जाता है। अगर बच्चे का बुखार तीन दिनों तक कम ना हो तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए। टीका लगाते समय बच्चे का ध्यान दर्द की तरफ ना जाए, इसके लिए उसका पसंदीदा खिलौना भी साथ ले जा सकते हैं, और ताकि बच्चा दर्द को फील ना करे। ये था टीकाकरण। अब हम बात करेंगे आसन की, पोस्चर की, ठीक है। यहां से भी आपका एक, एक क्वेश्चन जरूर निकल करके आएगा, छोटा या बड़ा। चलिए समझते हैं इस बात को। आसन होता क्या है, देखिए आसन से अभिप्राय शरीर को विशेष रूप से साधना है। आसन का मतलब क्या है? शरीर को विशेष रूप से साधना और शरीर को साध करके उसे संतुलित करना आसन कहलाता है, ठीक है।
जब मनुष्य अपने शरीर को साधने में किसी विशेष प्रकार के प्रयास नहीं करता और उसका शरीर दोनों पैरों पर संतुलित रूप में सदा रहता है, तब यह उचित आसन कहलाता है। मनुष्य का शरीर एक नाजुक रचना है। मनुष्य का शरीर कैसा है? एक नाजुक रचना है। यदि वह लेटने, बैठने, खड़े होने, चलने, फिरने और कार्य करने की अवस्था में अपने शरीर को उचित रूप से नहीं साधता तो उसका स्वास्थ्य खराब हो जाता है। अतः उसे इन सब स्थितियों में अपने शरीर को उचित रूप से साधना आना चाहिए। यानी कि आप जो है आसन करना सीखें, किस किस तरीके से आसन किए जाते हैं और इस इससे क्या होता है कि इसमें थकान कम से कम होती है, है ना, और जो है कि बहुत सारी बेनिफिट्स आपके शरीर को मिलते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है अगर आप आसन करते हैं तो। बैठने का उचित आसन क्या होता है, राइट पोस्चर ऑफ सिटिंग देखिएगा। कक्षा शिक्षण में सामान्यतः चार स्थितियां हो सकती हैं। कैसे? आप या, या तो जमीन पर बैठ करके पढ़ सकते हैं, ठीक है भाई, बैठने का उचित जो सही तरीका है, या फिर जमीन पर बैठ करके पढ़ना, जमीन पर बैठ करके लिखना, कुर्सी पर बैठ करके पढ़ना, कुर्सी पर बैठ करके लिखना, ये क्या है, बैठने के कुछ उचित आसन है, है ना। जैसे फर्स्ट पॉइंट है हमारा जमीन पर बैठ करके पढ़ना। इससे क्या बेनिफिट होता है जब बच्चा जमीन पर बैठ करके पढ़ता है? जमीन पर पलौथी मार करके, पालथी मार करके इस प्रकार बैठना चाहिए कि मेरुदंड यानी कि रीढ़ की जो हड्डी है वो सीधी लेकिन लचीली रहे, सिर, कंधे और कमर एक सीध में हो, शरीर का पूरा भार नितंबों पर बराबर पड़ना चाहिए, ठीक है। जमीन पर बैठ करके लिखना, यदि सामने कोई डेस्क या टेक है तो ऊपर लिखित आसन में इस प्रकार बैठना होगा कि डेस्क या टेक पर बायां हाथ कोहनी से उंगलियों तक उस पर रखा जा सके और दाएं हाथ से लिखने का काम किया जा सके। तो ये हो गया लिखने का तरीका। कुर्सी पर बैठ करके जब आप पढ़ते हैं तो क्या करना चाहिए, कुर्सी पर बैठ करके इस प्रकार बैठना चाहिए कि रीढ़ की हड्डी सीधी रहे और कमर कुर्सी की कमर से सटी रहे, सिर, कंधे और नितंब एक सरल रेखा में होने चाहिए। तो ये आप समझ लें कि किस तरीके से बैठ करके लिखना पढ़ना है। कुर्सी पर बैठ करके मेज पर लिखना, इससे क्या होता है कि लिखते समय डेस्क को थोड़ा अपनी ओर खींच लेना चाहिए, है ना। जो पैर होते हैं हमारे वो डेस्क के नीचे जाने चाहिए, इतना खींचना चाहिए कि कुर्सी के आगे का थोड़ा भाग उसके अंदर हो जाए। एक्चुअली मोस्टली सब ऐसे ही बैठते हैं। इस स्थिति को ऋणात्मक डेस्क कहा जाता है। पठन अथवा लेखन सामग्री पाठक अथवा लेखक की आंखों से लगभग 35 सेंटीमीटर दूर रखनी चाहिए। इस तरीके से आपको बैठना चाहिए। अब जो शारीरिक व्यायाम है उसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, क्यों शारीरिक व्यायाम करें, ठीक है।
क्यों करना चाहिए सब? देखिए, प्रत्येक व्यक्ति का दिन प्रतिदिन थोड़ा व्यायाम करना आवश्यक है, कोई भी हो। जैसे कि स्वास्थ्य की अगर आप रक्षा चाहते हैं, शरीर हेल्दी चाहते हैं, तो स्वास्थ्य की रक्षा के लिए शारीरिक व्यायाम बहुत उपयोगी होता है। नियमित रूप से व्यायाम करने में शरीर की जो पेशियां हैं वो मजबूत होती हैं, शरीर में एक फ्रेशनेस आती है, स्फूर्ति आती है, गतिशीलता आती है और व्यायाम से शरीर के सभी अंग जो है हष्ट-पुष्ट हो जाते हैं और हम आलस्य से दूर रहते हैं। व्यायाम करने से श्वसन गति संतुलित रहती है, पाचन शक्ति बढ़ती है। लेकिन प्रत्येक व्यक्ति तो व्यक्ति को व्यायाम जो है वो अपनी शारीरिक क्षमता और आयु के अनुसार ही नियमित रूप से करना चाहिए। जिसकी जितनी आयु है और जिसका जितना शरीर मजबूत है, क्योंकि हर आदमी को पता रहता है कि मेरी कितनी कैपेसिटी है, उस हिसाब से करना चाहिए। कम करेंगे, ज़्यादा करेंगे तो उससे प्रॉब्लम क्रिएट होगी। प्रत्येक व्यक्ति का प्रतिदिन थोड़ा व्यायाम करना आवश्यक है। इससे सभी मांसपेशियां सुचारू रूप से कार्यरत रहती हैं और रक्त संचार भी और रक्त संचार जो है वो सही रहता है। नियमित व्यायाम से वृद्धावस्था में भी मनुष्य निरोगी और चुस्त दुरुस्त रह सकता है और अपने सभी कार्य स्वयं ही पूर्ण कर सकता है। व्यायाम व्यक्ति की भूख बढ़ाता है, खाए गए भोजन को सर्वोत्तम अंगीकरण करता है। जो भी आप खाते पीते हैं वो भी ठीक तरीके से आपके बॉडी को लगता है। व्यायाम करते समय विशेष रूप से ध्यान ये रखना चाहिए कि जितना हमारा शरीर सामान्यतः वहन कर सकता है उतना ही व्यायाम किया जाए। अधिक व्यायाम हानिकारक हो सकता है। अच्छा होगा कि व्यायाम के विषय में विशेषज्ञ का परामर्श लिया जाए जो इस काम में निपुण हो, है ना, कि कब और कितना व्यायाम करना है या बिल्कुल नहीं करना है। जैसे कुछ ऐसी सर्कमस्टांसेस, कुछ ऐसी परिस्थितियां होती हैं वहां पर व्यक्ति व्यायाम नहीं कर सकता है। जैसे जो गर्भवती महिलाएं होती हैं या जो ब्लड प्रेशर के रोगी होते हैं या अन्य के लिए कुछ ऐसी सर्कमस्टांसेस होती हैं कि आदमी नहीं कर सकता है। व्यायाम के नियम क्या होते हैं देखिएगा। व्यायाम नियमित रूप से करना चाहिए, ये सबसे बड़ा नियम ये है, ठीक है। एक दिन करके चार दिन बैठ जाना ये गलत है। व्यायाम में सरल से कठिन की ओर चलना चाहिए। पहले सरल सरल करना सीखो, पहले सरल सरल करना सीखो, फिर कठिन की तरफ बढ़ो। पहले दिन कठिन कर लोगे, छोड़ दोगे। व्यायाम शरीर की क्षमता के अनुसार करना चाहिए, जितनी कैपेसिटी है उतना करो। भोजन करने से पहले व्यायाम करना चाहिए, खा पी के नहीं करना चाहिए। व्यायाम के एक घंटा पश्चात नहाना चाहिए, ये नहीं व्यायाम करके पसीना आ गया तुरंत नहाने दौड़ गए। व्यायाम करते समय कपड़े ढीले ढाले पहनने चाहिए, जींस पहन के व्यायाम नहीं किया जाता है। व्यायाम के उपरांत एकदम पानी नहीं पीना चाहिए, पता लगे व्यायाम प्यास लगी और पानी जो है कस के पी लिया, आपके लिए हानिकारक होगा। व्यायाम की आवश्यकता और लाभ क्यों हुई, ठीक है, आवश्यकता और लाभ। देखिए व्यायाम के कुछ लाभ हैं, जैसे कि पहला है अवसाद कम करने के लिए, रिड्यूसेस डिप्रेशन। ये अवसाद का मतलब ये है डिप्रेशन, ठीक है। व्यायाम करने से उन नकारात्मक विचारों को दूर किया जा सकता है जो आपकी चिंता का कारण बनते हैं। इससे आपकी नींद के पैटर्न में सुधार होगा, अच्छी नींद आएगी, आप डिप्रेशन से बाहर आएंगे, ठीक है। दूसरी बात यह है ऊर्जा बढ़ाने के लिए व्यायाम ऊतकों को पोषक तत्व और ऑक्सीजन पहुंचाता है। जब आपके शरीर के अंदरूनी अंगों के साथ स्वास्थ्य में सुधार होता है तो आपके पास अपने कार्यों से निपटने के लिए अधिक ऊर्जा भी होती है। वजन संतुलित करने के लिए, वजन संतुलित में क्या है कि आ, कैलोरी बर्न करने का सीधा और सरल तरीका व्यायाम ही है। इससे आपकी कैलोरी बर्न होगी और आपका वजन संतुलित रहेगा। जितना अधिक आप व्यायाम करते हैं उतनी अधिक कैलोरी भी बर्न होती है। अगर बात करें इसके अतिरिक्त व्यायाम से आपकी मांसपेशियों का भी विकास होता है और जिससे आपकी जो मेटाबॉलिज्म दर है वो भी अधिक हो जाती है। जब आप व्यायाम द्वारा अपनी कैलोरी बर्न करते हैं तो आपका वजन भी कम हो जाता है। इससे आप शारीरिक रूप से बेहतर दिखाई देने लगेंगे और आपके एक कहते हैं ना आत्मसम्मान को भी बढ़ावा मिलेगा, सेल्फ कॉन्फिडेंस को भी बढ़ावा मिलेगा। मस्तिष्क की कार्यक्षमता में सुधार करने के लिए व्यायाम करने से मस्तिष्क में रक्त प्रवाह और ऑक्सीजन का स्तर बढ़ता है। इससे मस्तिष्क के हार्मोन उत्पादन प्रभावित होते हैं, जिससे याददाश्त और सीखने की क्षमता का भी विकास होता है। प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ने बढ़ाने के लिए व्यायाम की सहायता से ऑक्सीजन और पोषक तत्व आपके शरीर की क्षमता को बेहतर बनाते हैं, जो वायरस और बैक्टीरिया से लड़ने वाली कोशिकाओं को ईंधन देने के लिए आवश्यक है। इससे आपकी प्रतिरक्षा जो इससे आपकी प्रतिरक्षा मजबूत होती है, ठीक है, और अनेक बीमारियों से लड़ने में, विशेषकर इन्फेक्शन से भी लड़ने में सफल हो पाती है। अब हम बात करेंगे संतुलित आहार की। कुछ लोग ऐसा होते हैं कि उल्टा सीधा ठूंसते रहते हैं, मर्जी जो जो मर्जी जब मन में आया तो खाना पीना शुरू कर दिया, वो गलत तरीका है। आपको क्या करना चाहिए, आपकी एक बैलेंस डाइट होनी चाहिए, एक संतुलित आहार होना चाहिए, समय निश्चित होना चाहिए कि हमें किस टाइम क्या खाना है। देखिएगा, वह भोजन जो शरीर में ऊर्जादायक, वृद्धि कारक, क्षतिपूरक होता है तथा भोजन में उचित मात्रा में उपलब्ध हो, उसे संतुलित आहार कहते हैं। संतुलित आहार में शरीर के लिए आवश्यक सभी पोषक तत्व उपलब्ध रहते हैं, जैसे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, खनिज लवण, विटामिन, जल, वसा, ये सभी हमारे जो संतुलित आहार होता है उसमें ये सब चीजें होती हैं। इसलिए आज के समय में हर एक देश में इस बात का विशेष ध्यान रखा जा रहा है, हर जगह ध्यान रखा जा रहा है कि लोगों को बैलेंस डाइट मिले, है ना, जिससे विशेषकर बच्चों को भी कुपोषण से बचाया जा सकता है अगर हम बच्चों को एक संतुलित आहार देते हैं तो, ठीक है।
भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के अनुसार एक बात कही गई है, क्या कहा गया है? संतुलित आहार वह आहार है जो शरीर की वृद्धि, विकास कार्य और स्वास्थ्य संरक्षण के लिए आवश्यक तत्वों को सम्मिलित करता है, जो कि उसमें मात्रा और गुणों में संतुलित रूप में पाए जाते हैं। ठीक है, संतुलित आहार है जिस, जिसमें सभी आहार वर्ग जैसे ऊर्जा देने वाला आहार हो गया, शरीर संवर्धन करने वाला आहार हो गया, सुरक्षात्मक आहार हो गया, उचित परिमाण में हो, जिससे कि सभी पोषक तत्व पर्याप्त मात्रा में प्राप्त होते हैं। संतुलित आहार की कुछ विशेषताएं होती हैं, इन विशेषताओं पर हम बात करेंगे। देखिएगा, आवश्यक पोषक तत्वों की मात्राएं व्यक्तिगत आवश्यकता के अनुसार होनी चाहिए, क्योंकि हम सभी का जो शरीर है, शरीर का जो गठन है वो अलग-अलग होता है। ठीक है, तो उसी हिसाब से आहार भी होना चाहिए। व्यक्तिगत आवश्यकता को ध्यान में रखना चाहिए। ठीक है, कि किसके शरीर को कितनी कैलोरी चाहिए, कितना जो है प्रोटीन चाहिए, इन सब चीज़ों का ध्यान रखा जाए। सभी पोषक तत्वों का समावेश आवश्यक मात्राओं के अनुपात में होना चाहिए। विशेष पोषक तत्वों के साथ सुरक्षात्मक और नियमनकारी तत्व जल और वृक्षांश भी होना चाहिए। भविष्य की आवश्यकता के लिए अतिरिक्त मात्रा में पोषक तत्वों का संचय होना चाहिए। उचित मात्रा में कैलोरी प्राप्त करने वाला होना चाहिए। आकर्षक, सुगंधित, स्वादिष्ट और रुचिकर सहित सभी भोज्य समूहों के भोज्य पदार्थ होने चाहिए। तो ये संतुलित आहार की कुछ विशेषताएं होती हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे मिड डे मील की। मिड डे मील की बात करते हैं। 15 अगस्त 1947 को हमारा, तो हमने जितना पढ़ा है संतुलित आहार के बारे में सिर्फ इतना ही आपको पढ़ना है, क्योंकि अगर कुछ बाहर से भी पूछ लेता है संतुलित आहार से संबंधित तो वो आप अपने आप भी लिख सकते हैं। मध्याह्न भोजन योजना, इसके बारे में भी अगर आप किताब में देखेंगे तो आपको बहुत ज्यादा मिलेगा, लेकिन उतना पढ़िए जितना मैं पढ़ा रहा हूं। 15 अगस्त 1947 को हमारा देश स्वतंत्र हुआ और 26 जनवरी 1950 से हमारे देश में हमारा अपना संविधान लागू हुआ। ठीक है, डेफिनेटली आपको भी पता है। प्राथमिक शिक्षा के संदर्भ में प्रारंभ में इसकी 45वीं धारा में स्पष्ट निर्देश था। क्या निर्देश था? राज्य इस संविधान के लागू होने के समय से 10 वर्ष के अंदर 14 वर्ष तक की आयु तक के बच्चों की अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था करेगा। क्या था? 10 वर्ष के अंदर 14 वर्ष तक की आयु के जो बच्चे हैं उनके लिए अनिवार्य और निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था करेगा। 1951 से हमारे देश में सभी विकास कार्य योजनाबद्ध तरीके से शुरू किए गए हैं। उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन में 6 से 14 आयु वर्ग के 6 से 14 साल के जो बच्चे थे उनके लिए जो किसी कारण औपचारिक शिक्षा का लाभ नहीं उठा पा रहे थे, निरौपचारिक शिक्षा शुरू की गई।
उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की गई। कब? उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रीय शिक्षा नीति की घोषणा की गई। इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण को राष्ट्रीय ध्येय के रूप में स्वीकार भी किया गया। उन्नीस सौ नब्बे में थाईलैंड में सबके लिए शिक्षा पर विशेष कॉन्फ्रेंस हुई। इस कॉन्फ्रेंस में सबके लिए शिक्षा का, शिक्षा पर विशेष घोषणा की गई। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को पौष्टिक आहार सहायता का राष्ट्रीय कार्यक्रम शुरू किया गया। इसे सामान्यतः भोजन, मध्याह्न भोजन योजना कहा गया। क्या हुआ? उन्नीस सौ पंचानवे को पौष्टिक आहार सहायता का राष्ट्रीय कार्यक्रम शुरू किया गया और इसे ही मध्याह्न भोजन योजना कहा गया उन्नीस सौ पंचानवे से। ठीक है, मध्याह्न भोजन योजना शुरू करने के क्या उद्देश्य थे, क्यों शुरू की गई, ठीक है, किन उद्देश्यों को ध्यान में रखते हुए मध्याह्न भोजन योजना शुरू हुआ। बच्चों के प्राथमिक स्कूलों में नामांकन में वृद्धि करना। अगर हम स्कूल में बच्चों को भोजन देंगे तो ऐसे बच्चे जिनको घर पर उचित मात्रा में भोजन नहीं मिल पाता है वह भी विद्यालय आएंगे कि चलो वहाँ शिक्षा भी मिलेगी और भोजन भी मिलेगा। बच्चों को प्राथमिक स्कूलों में रोके रखना और इस स्तर पर होने वाले अपव्यय को कम करना। ठीक है, वैसे बच्चा स्कूल में रुकता नहीं है, लेकिन जब आप उसे भोजन भी देंगे बच्चे का पेट भरा होगा, ठीक है, तो वहीं वो खेलेगा, कूदेगा, खाएगा, पढ़ेगा, है ना। बच्चों की स्कूलों में उपस्थिति में वृद्धि करना। और जब जो है कि ये उद्देश्य था मध्याह्न भोजन योजना का कि जब मिड डे मील शुरू होगा तो उससे बच्चों की स्कूल में उपस्थिति भी बढ़ेगी, नामांकन भी बढ़ेगा। बच्चों को पौष्टिक आहार द्वारा स्वास्थ्य लाभ पहुंचाना, सरकार का ये उद्देश्य था कि हम बच्चों को पौष्टिक आहार जो है पहुंचाएंगे ताकि बच्चे हेल्दी रहें। बच्चों की एक स्थान पर एक साथ भोजन व्यवस्था कर उनमें जाति भेद कम करना, कि जब क्योंकि एक विद्यालय होता है उसमें तो अलग-अलग जाति, धर्म, समूह, लिंग, समुदाय के बच्चे आते हैं, तो सभी के बीच जो जब सभी एक साथ बैठ करके खाना खाएंगे तो उनके बीच जो व्यक्तिगत भेद है, जो जाति धर्म का भेद है, वो खत्म हो जाएगा, उनके बीच भ्रातृत्व भाईचारे की भावना पैदा हो जाएगी। ये मध्याह्न भोजन योजना का उद्देश्य था। मध्याह्न भोजन योजना की आवश्यकता देखिएगा, need of mid day meal. पहली तो यह है कि प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण करना। मध्याह्न भोजन योजना के अंतर्गत सभी को साक्षर बनाना है। देश की निर्धन जनता को यह संदेश देने का प्रयास किया जाता है कि सभी छात्रों को विद्यालय में शिक्षा प्रदान करने के साथ-साथ पौष्टिक भोजन भी उपलब्ध हो। तो क्या है, पहला है प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण, जिसमें, जिसमें क्या बताया गया है कि इसके अंतर्गत सभी को साक्षर बनाना है, कोई भी निरक्षर ना रहे, सबको क्या करना है, साक्षर बनाना है, क्योंकि भारत में साक्षरता बहुत ही कम है। इसका कारण है गरीबी और जागरूकता की कमी। ठीक है, तो सरकार के द्वारा मध्याह्न भोजन योजना लागू की गई। इस योजना के द्वारा शिक्षा के प्रति गरीब वर्ग के लोगों में जागरूकता पैदा की जाए और शिक्षा प्राप्त करने में उन पर किसी प्रकार का बोझ न डाला जाए। मध्याह्न भोजन योजना लागू करने के लिए एक तो प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण किया गया, दूसरा क्या है कि अधिक से अधिक छात्रों की उपस्थिति, अधिक से अधिक छात्रों की उपस्थिति। ग्रामीण क्षेत्र से जो छात्र आते हैं वे अक्सर विद्यालय में उपस्थित नहीं रहते। मध्याह्न भोजन योजना से, मध्याह्न भोजन से उनको उपस्थित रहने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है कि प्रत्येक दिन के भोजन में नवीनता होगी। आज, आज पनीर बनेगी, कल जो है दाल बनेगी, परसों ये बनेगा वो बनेगा, यानी अलग-अलग तरीके से अलग-अलग भोजन बच्चों को खाने को मिलता है। राजस्थान में किए गए अध्ययनों से ज्ञात होता है कि छात्राओं की उपस्थिति में 50% की वृद्धि मध्याह्न भोजन योजना के बाद हुई है। पहले 50 बच्चे आते थे, जब मध्याह्न भोजन शुरू किया गया तो 100 बच्चे आने लग गए, इतनी वृद्धि हो गई। इस प्रकार के परिणाम देश के अन्य क्षेत्रों से भी प्राप्त हुए हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। पौष्टिक आहार के महत्व से अवगत कराना। यद्यपि भारत की वर्तमान में प्रगति हो रही है, फिर भी देश में अभी भी काफी गरीबी देखने को मिल रही है। गरीब परिवार से आए बच्चे जिन्हें पौष्टिक भोजन का महत्व और आवश्यकता का ज्ञान नहीं होता, उन्हें पौष्टिक आहार के महत्व से अवगत कराना जो है मध्याह्न भोजन योजना की आवश्यकता है। और नेक्स्ट वन is स्वच्छता के महत्व से अवगत कराना। ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाले व्यक्तियों का स्वच्छता के प्रति जागरूक बनाने के लिए मध्याह्न भोजन की अधिक आवश्यकता हो, भोजन की, मध्याह्न भोजन की अधिक आवश्यकता है। जो ग्रामीण क्षेत्रों के बच्चे होते हैं उनको वो पहले बहुत ज़्यादा साफ सफाई पर ध्यान नहीं देते थे। मध्याह्न भोजन योजना का ये भी उद्देश्य था, ये भी उसकी एक आवश्यकता की कि उनको स्वच्छता के प्रति आ, आ, क्या किया जाए, जागरूक किया जाए। छात्रों को विद्यालय परिसर में तैयार किए जाने वाले भोजन के माध्यम से यह जानकारी दी जाती है कि रसोई घर में भोजन पकाते समय क्या स्वच्छता रखनी चाहिए। इस बात का ध्यान रखा जाता है कि स्वच्छ साफ सुथरे हाथों से भोजन बने, रसोई घर हमारा स्वच्छ हो, साफ हो, बर्तन साफ होने चाहिए, चमकते रहने चाहिए और भोजन में जो भी सामग्री यूज होती है वो भी साफ सुथरी होनी चाहिए। इसका प्रभाव छात्रों के मस्तिष्क पर पड़ता है। आप भी अगर अपने घर में किचन में खाना बनाते हैं तो किचन आपका शानदार चमकना चाहिए, बर्तन साफ स्वच्छ होने चाहिए। इसका प्रभाव बच्चों पर भी पड़ता है। अगर हम जो है कि साफ सफाई का ध्यान नहीं रखेंगे तो बच्चे भी हमारे वैसे ही हो जाएंगे। सामाजिक गुणों का विकास करना। ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करने वाले लोगों में जातीय भेदभाव नगरीय क्षेत्रों की तुलना में अधिक होते हैं। जाति भेदभाव ज्यादा मनाते हैं गांव वाले लोग, अतः इस भेदभाव को दूर करने का माध्यम मध्याह्न भोजन योजना है। यहाँ भोजन बनाने के लिए अनुसूचित जाति की महिला नियुक्त की जाती है। विद्यालय में पढ़ने वाले छात्र भिन्न भिन्न वर्गों के होते हैं। भोजन सभी छात्र बिना भेदभाव के एक साथ करते हैं। इस प्रकार इनमें एकता विकसित होती है, यूनिटी डेवलपमेंट होती है। शिक्षकों के द्वारा भोजन के निर्माण में भी सहयोग मिलता है, तो इससे सामाजिक गुणों का विकास होता है और समय तथा धन की भी बचत। देखिएगा, अक्सर ऐसा होता है कि दोपहर के बाद ग्रामीण क्षेत्रों के छात्र अपने अपने घर चले जाते हैं, पुनः लौटकर विद्यालय नहीं आते। हम लोग भी जब छोटे थे, पड़ोस में विद्यालय था, स्कूल में कहते, प्राइवेट स्कूल था, तो कहते सर हम घर जा रहे हैं खाना खाने, और घर खाना खाने आए और फिर बाद में पता लगे केवल बैग उठाने गए छुट्टी के टाइम, उसके बाद वापस लौट करके हम नहीं गए। तो ऐसा होता था जिससे शिक्षण कार्य ठीक से नहीं हो पाता। मध्याह्न भोजन योजना के कारण सभी छात्र विद्यालय में उपस्थित रहते हैं कि भाई खाना भी वहीं मिल रहा है तो टीचर भी नहीं जाने देगा, बच्चा भी नहीं जाएगा। इस प्रकार सभी के समय की बचत भी होती है। ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी बहुत अधिक है, सभी अपने बच्चों को पौष्टिक भोजन नहीं दे पाते। इस प्रकार मध्याह्न भोजन योजना बहुत ही लाभदायक है। ठीक है, I hope आपको बात समझ में आई होगी। क्लास कैसे रही कमेंट करके जरूर बताइए। Paid Notes कंप्लीट पीडीएफ की फीस 200 है, यहाँ मैसेज कीजिए, नोट्स ले लीजिए। पेपर वन आपका खत्म हो गया, अब जो पेपर वन आगे शुरू करेंगे उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू करेंगे, लेकिन कब शुरू करेंगे अभी नहीं क्लियर है। अभी पेपर सेकंड हम कंप्लीट कर लें। पेपर फर्स्ट कंप्लीट हो चुका है, खत्म हो चुका है पूरा, एक एक टॉपिक को डिस्कस किया गया है, पूरी प्लेलिस्ट देख डालिए। जो लोग देख चुके हैं वो दोबारा देख देख लें। ठीक है, अपने दोस्तों तक हर जगह शेयर कीजिए कि Paper -1 Smarter EveryDay पर खत्म हो चुका है और आगे इंपॉर्टेंट थिंग्स, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स शुरू किए जाएंगे क्वेश्चंस के फॉर्मेट में। ठीक है, thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।